सब्सक्राइब कीजिए जीएस न्यूज चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। मैं हूं आपके साथ शिखा कौशिक। किसान आंदोलन के नाम पर अभी तक आम लोगों से ठगी हो रही थी, लेकिन पहली बार धरना स्थल पर आंदोलन में शामिल किसानों से ठगी के मामले सामने आए हैं। आपको ये जानकर हैरत होगी कि कुंडली बॉर्डर पर ठगी एक दो किसानों से नहीं हुई, बल्कि एक हजार से ज्यादा किसानों से लाखों रुपए ठग लिए गए। यह ठगी हुई कैसे, इसे जानने के लिए देखिए हमारी एक खास रिपोर्ट।
नए कृषि कानूनों के खिलाफ किसानों का प्रदर्शन जारी है। किसानों के खिलाफ भी जमकर दुष्प्रचार किया जा रहा है। ऐसे में एक ऐसी खबर आई है, वो चौंकाने वाली है। दरअसल मिली खबर के मुताबिक किसानों से ठगी का एक ऐसा मामला सामने आया है, जिससे किसानों को भी परेशानियां हो सकती है। मामला ये है कि कुंडली बॉर्डर पर प्रदर्शन कर रहे किसानों से कुछ युवकों ने खुद को सेवादार बताकर मदद के नाम पर लाखों रुपए ठग लिए। बताया जा रहा है कि किसानों से 100 से 500 रुपए तक वसूल किए गए और उनको कोई भी रिसीविंग नहीं दी गई। इसका खुलासा उस समय हुआ जब मंच के पास किसान नेताओं तक यह मामला पहुंचा। उसके बाद मंच से घोषणा की गई कि किसी को भी इस तरह रुपए नहीं दिए जाएं। हालांकि ये भी कहा जा रहा है कि पुलिस में इसकी शिकायत की गई है। हैरत की बात तो यह है कि संयुक्त किसान मोर्चा के सदस्य गुरनाम सिंह चढूनी तक को ठगों ने नहीं बख्शा। गुरनाम सिंह के नाम से फर्जी फेसबुक आईडी बनाकर गणतंत्र दिवस की ट्रैक्टर परेड के लिए भी चंदा मांगना शुरू कर दिया गया। बात यहां तक पहुंची कि खुद गुरनाम सिंह चढूनी को अपना वीडियो जारी कर फर्जीवाड़े का खुलासा करना पड़ा। आपको बताते चले कि कुंडली बॉर्डर पर धरना देकर बैठे किसानों ने मंच बनाया हुआ है और अगर कोई चंदा देना चाहता है तो उसे मंच पर ही चंदा लिया जाता है। वहाँ कोई भी चंदा देता है तो उसे उसकी रसीद दी जाती है। पर वहाँ धरना स्थल पर कई दिनों से कुछ युवक आंदोलन में मदद के नाम पर चंदा मांगते हुए घूम रहे थे। ठगों ने सबसे ज्यादा पंजाब के बुजुर्ग किसानों को अपना निशाना बनाया है। ठगों ने सबसे ज्यादा पंजाब के बुजुर्ग किसानों को अपना निशाना बनाया है। ऐसे में किसानों को भी काफी सतर्क रहना होगा, क्योंकि इसके जरिए प्रदर्शन कर रहे किसानों को बदनाम भी करने की कोशिश की जा सकती है।
तो देखा आपने कैसे किसानों से ठगी की गई, इसलिए किसानों को भी सतर्क रहने की आवश्यकता है। अभी के लिए सिर्फ इतना ही, बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।
सब्सक्राइब कीजिए जीएस न्यूज चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।